हे एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं arsenicum album को Allen's keynotes से। arsenicum album एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है, पूरे सिस्टम पे काम करती है, मेंटल से लगाकर आपके टो तक सारे सिस्टम पे इंटरनली एक्सटर्नली बहुत ही अच्छा काम करती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Allen's keynotes से arsenic album को। A S two O three इसका केमिकल फॉर्मूला है और वाइट ऑक्साइड ऑफ आर्सेनिक इसका कॉमन नेम है। मिनरल किंगडम की रेमेडी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट सिम्टम मेंटल जनरल से स्टार्ट करते हैं। तो डिस्पोजिशन टू किस टाइप के पेशेंट्स को देना है, जो पेशेंट डिप्रेस्ड है, मेलेंकोलिक है, सैड है, डिस्पेयरिंग और इंडिफरेंस है। इंडिफरेंस किसी भी लेवल पे हो सकता है, वो मेंटल लेवल पे किसी भी काम को लेकर। सेकंड पॉइंट है एंजियस है, चिंता है उसको, फियरफुल है, डर है, रेस्टलेस है मतलब बेचैनी है उसको, फुल ऑफ एंग्विश बहुत ही ज़्यादा सैड है, इरिटेबल, सेंसिटिव, पीवीज, इजीली वैक्स्ड, बहुत ही ज़्यादा इजीली वैक्स्ड मतलब बहुत ही ज़्यादा उसको दुख होता है, इरिटेबल है, हर चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, दुखी पेशेंट है। अब देखते हैं ये इस टाइप का उसका डिस्पोजिशन है, इस टाइप की पर्सनालिटी है तो आर्सेनिक अब दे सकते हो। The greater the suffering the greater the anguish, restlessness and the fear of death. अब आर्सेनिक की रेस्टलेसनेस, फियर ऑफ डेथ बहुत ही ज़्यादा मार्क्ड है पेशेंट में, तो बहुत ही जितनी ज़्यादा सफरिंग होगी उतनी ही ज़्यादा चिंता होगी उसको, उतनी ज़्यादा सैडनेस होगी, उतनी ही ज़्यादा बेचैनी, उतना ही ज़्यादा डर होगा पेशेंट में। मेंटली रेस्टलेस होता है but physically too weak to move. जो आर्सेनिक की पेशेंट की वीकनेस फिजिकली तो वो बहुत ज़्यादा वीक होता है, लेकिन जो रेस्टलेसनेस है उसको मेंटल रेस्टलेसनेस बहुत ज़्यादा होती है। Can't rest in any place, एक प्लेस पे नहीं रह पाएगा वो। चेंज द प्लेस कंटिन्यूसली, हमेशा अपना पोजीशन प्लेस चेंज करता रहेगा। Want to move from one part to another part and lie now here and now there, ठीक है। जो पेशेंट की रेस्टलेसनेस कब कैसी होगी, एक जगह पर कभी नहीं वो रह पाएगा, हमेशा अपना पोजीशन हमारा हमारा प्लेस चेंज करता रहेगा। मेंटली रेस्टलेसनेस है लेकिन फिजिकली तो वीक है, वो पेशेंट की मूव नहीं कर पाएगा। एंजियस है, फियर है उसको डेथ का, thinks it is useless to take medicine, it is incurable, is surely going to die, dread of death and when alone on going to bed. क्या है पेशेंट को बेसिकली उसको डर है डेथ का, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा, इतना ज़्यादा डर है कि अब उसको ऐसा लग रहा है कि अब वो मरने ही वाला है, इतना ज़्यादा चिंतित है, इतना ज़्यादा डर है कि मरने ही वाला है। मेडिसिन लेने का कोई फ़ायदा नहीं, यूजलेस टू टेक मेडिसिन। वो जो उसकी जो बीमारी हुई है वो क्या है, उसका कोई क्योर नहीं है, उसका कोई इलाज नहीं है, मेडिसिन लेने से भी कोई मतलब नहीं है, अब वो श्योरली मरने ही वाला है।
Attack of anxiety at night driven out of bed, ठीक है, जो पेशेंट है उसको एंजाइटी के अटैक आएंगे रात में, जो कि मिडनाइट में ज़्यादा आते हैं, आफ्टर मिडनाइट एग्रावेशन, बहुत ही की नोट है arsenic album का। Teething childrens are pale, weak, fretful and want to be carried rapidly. अब देखो टीथिंग चिल्ड्रंस में क्या प्रॉब्लम्स होगी, जिन बच्चों के दांत आ रहे हैं, पेल रहेगा वो, बहुत ज़्यादा वीक रहेगा, डरा हुआ रहेगा और बच्चा हमेशा क्या करेगा, गोद में उठाना चाहेगा, want to be carried always, ठीक है। अब है फिजिकल जनरल्स, तो फिजिकल जनरल्स में है ग्रेट प्रोस्ट्रेशन, मतलब बहुत ही ज़्यादा weakness with a rapid sinking of vital force and fainting, बेहोश हो जाएगा और एकदम से उसका जो वाइटल फोर्स है बहुत ज़्यादा वीक हो गया, सिंक हो गया है, ठीक है। बर्निंग पेन है, अब आर्सेनिक की बर्निंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बर्निंग पेन है, ये इसका की नोट है। Affected part burn like fire, जो भी अफेक्टेड पार्ट है वो कैसा लग रहा है, फायर की तरह आग लग गई, as if hot coal और अप्लाई टू the part, ऐसा लग रहा है कि गरम गरम कोयला कोयला कुछ उस पार्ट को लगा रहा है, अप्लाई कर रहे हैं। एंथ्रासिनम भी रेमेडी है इस टाइप की, लेकिन एक की नोट है कि इतनी बर्निंग होने के बावजूद भी उसको जो एमुलरेशन है, हीट से एमुलरेशन है, हॉट ड्रिंक से अच्छा लगता है, हॉट एप्लीकेशन से। तो बर्निंग चीज़ जो है, burning pain is relieve by hot application is the key note of arsenic. Can't bear to smell और साइट ऑफ फूड, ठीक है, स्मेल और साइट ऑफ फूड को बियर नहीं कर पाएगा पेशेंट। कॉल्चिकम और सीपिया भी रेमेडी है जो कि स्मेल और साइट ऑफ फूड को बियर नहीं कर पाती है। ग्रेट थर्स्ट है उसको कोल्ड वाटर के लिए, drink often but little at a time, ठीक है, थोड़ा सा पिएगा बट एक टाइम में थोड़ा सा पिएगा। ईट सेल्डम बट मच, थोड़ा सा खाएगा पर बहुत सारा खाना चाहेगा वो, ठीक है, कभी कभी खाएगा लेकिन बहुत सारा खाना खाएगा वो, थोड़ा सा पानी पिएगा लेकिन उसको बहुत ज़्यादा थर्स्ट रहती है ग्रेट कोल्ड वाटर की, ठीक है, ये भी इसका की नोट है। अब क्या है रैपिड सिंकिंग, एकदम देखो रैपिड सिंकिंग याद रख, एकदम से वाइटल फोर्स की इसकी सिंकिंग होती है, इमासिएशन है, rapid emaciation with cold sweat, great debility, ठंडा पसीना है, बहुत ज़्यादा डेबिलिटी है, तो ट्यूबरकुलिनम वेरेट्रम भी रेमेडीज़ है। अब अफेक्टेड पार्ट में मरास्मस है, एक्सेसिव एग्जॉशन है फ्रॉम लीस्ट एग्जॉशन, थोड़े से भी एग्जॉशन से क्या है उसको एक्सेसिव एग्जॉशन है। Exhausting, exhaustion is not felt by the patient when lying still, ठीक है, जब पेशेंट है एग्जॉशन, उसको जैसे कि लेटा हुआ है तब उसको उसकी वीकनेस का अंदाज़ा नहीं रहेगा, लेकिन when he moves he is surprise to find himself, जैसे ही वो कुछ मूव करेगा, कुछ मूवमेंट्स करेगा, खड़ा हुआ सोकर, तब भी उसको क्या होगा, तब उसको रियलाइज़ होगा कि उसकी बॉडी में कितनी ज़्यादा वीकनेस है। सिम्टम जनरली वर्स फ्रॉम एक से दो पी एम और बारह से दो, मतलब मिडनाइट एग्रावेशन है, मिड डे मिडनाइट एग्रावेशन बहुत ही मार्क्ड है आर्सेनिक का।
Bad effect from decayed food animal matter, decayed food और एनिमल मैटर से उसको बैड इफेक्ट्स है। वेदर बाय इनोकुलेशंस, या तो तुमने इन बॉडी में इनोकुलेशंस किया या फिर उनको ऑल्फेक्शन कर लिया है डिकेट फूड को, या फिर तुमने खा लिया, इस तीनों कोई भी कॉज हो सकता है। डिकेट फूड और एनिमल मैटर से उसको बैड इफेक्ट है। कंप्लेन उसको रिटर्न होती है एनुअली, मतलब हर साल उसकी कंप्लेन आएगी। कार्बोवेज, लेकेसिस, सल्फर और थूजा भी रेमेडीज़ हैं जिनमें जो कंप्लेन्स होगी वो एनुअली रिटर्न होती है। अब देखते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जीआईटी सिम्टम को। तो burning thirst without special desire to thirst, बहुत ही ज़्यादा उसको बर्निंग थर्स्ट है लेकिन कोई स्पेशल चीज़ उसको पीना नहीं है। The stomach do not seem to tolerate, क्योंकि जो उसका स्टमक है अगर खाएगा पिएगा तो वो टॉलरेट नहीं पाएगा क्योंकि वो उसको एसिमुलेट नहीं पाएगा, उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। Cold water lies like a stone in us, जैसे ही ठंडा पानी पिया तो उसको ऐसा लगता है कि पेट में पत्थर की तरह पानी है। इफ़ इट इज़ वांटेड, उसको पानी चाहिए ठंडा, but he can't dare to do not drink, ठीक है, लेकिन वो पी नहीं पाएगा उस पानी को। गैस्ट्रिक डीअरेंजमेंट है, आफ्टर कोल्ड फ्रूट, ठंडे फ्रूट्स खाने के बाद, आइसक्रीम खाने के बाद, आइस वाटर, सोर बियर, कुछ खट्टी बियर पी ली है, या बैड सॉसेज है, अल्कोहलिक ड्रिंक्स है, स्ट्रॉन्ग चीज़ खा लिया, इन सब के कारण उसको गैस्ट्रिक डीअरेंजमेंट होगा। पेशेंट को होगा diarrhoea after eating drinking stool scanty. Diarrhoea कैसा होगा, कुछ भी खाया पिया, ठीक है, और स्टूल कैसा होगा, स्कैंटी होगा, थोड़ा सा रहेगा लेकिन डार्क कलर का रहेगा, ऑफेंसिव रहेगा। एंड वेदर स्मॉल और लार्ज, थोड़ा भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, follow by the great prostration, उसके बाद उसको बहुत ज़्यादा वीकनेस हो जाएगी डायरिया के बाद। ऐसे ही हेमरेज देखेंगे, सॉरी हेमरॉइड्स देखेंगे तो with stitching pain and walking और सीटिंग, जो उसके पाइल्स रहेंगे, जो हेमरॉइड्स होगा उसमें स्टिचिंग टाइप का पेन होगा जब भी वो वॉकिंग करेगा और जब भी वो बैठेगा। नॉट एट स्टूल, सिर्फ स्टूल के टाइम पे ही नहीं, प्रिवेंटिंग द सीटिंग, बैठ मतलब बैठ भी नहीं पाएगा पेशेंट, इतना ज़्यादा दर्द होगा, सो भी नहीं पाएगा। बर्निंग पेन होगा उसको जो कि एग्रावेटेड होगा हीट से। अब यहाँ का बर्निंग पेन एग्रावेटेड हो रहा है हीट से। Fissures make voided urine difficult, इतनी ज़्यादा पेन होगा कि फिशर्स हो गए हैं तो यूरिन भी वो पास आउट नहीं कर पाएगा। अब नेक्स्ट है रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो रेस्पिरेशन में ब्रीथिंग अस्थमेटिक है, अस्थमा है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स है, मस्ट सीट, बैठ जाएगा, आगे की तरफ झुक जाएगा, bend forward, spring out of bed at night, ठीक है, बेड से खड़ा हो जाएगा रात में, उठ जाएगा, स्पेशली आफ्टर ट्वेल्व को, स्पेशली बारह बजे, midnight aggravation, unable to lie down, सो नहीं पाएगा क्योंकि उसको फियर है सफोकेशन का, कहीं उसका दम ना घुट जाए। अटैक लाइक क्रूप, उसको एकदम से क्रूप का अटैक आएगा instead of usual urticaria. Usual urticaria आने थे लेकिन उसकी जगह उसको क्रूप का अटैक आएगा रेस्पिरेटरी सिम्टम में। स्किन सिम्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो एनासार्का है मतलब पूरी बॉडी में क्या हो गया है, फ्लूइड भर गया है। स्किन पील है, पेल है, वैक्सी है और अर्थ कलर की है, ठीक है। एसिटिक एसिड में भी ये रेमेडी है। स्किन ड्राई है, स्केली है। ड्राई है मतलब सूखी स्किन है, स्केली मतलब स्किन निकल रही है। कोल्ड है, ब्लू कलर की है और रिंकल्ड है। जब भी डिहाइड्रेशन होगा तो रिंकल स्किन होगी ही सही, ड्राई होगी ही सही, कोल्ड क्लेमी रहेगी, पर्सपिरेशन उसका like parchment, parchment like perspiration हमको देखने को मिलता है आर्सेनिक में। White and pasty, black vesicle. अब वेसाइकल का कैरेक्टर कैसा है, काले कलर का है, प्लस बर्निंग पेन है उसके वेसाइकल्स में। अब देखते हैं मॉडलिटीज़ को। तो मॉडलिटीज़ में उसको एग्रावेशन है आफ्टर मिड नाइट। मिड नाइट मतलब रात की एक या दो बजे उसको प्रॉब्लम होती है, या तो मिड डे हो सकता है, मिड नाइट हो सकता है। फ्रॉम कोल्ड, कोल्ड थिंग से एग्रावेशन है, कोल्ड ड्रिंक से एग्रावेशन, कोल्ड फूड से एग्रावेशन है। ठंडी चीज़ों से उसको तकलीफ होती है। When lying on affected side और विथ विथ हेड लो। अब ये याद रखना की नोट, ये जब भी अफेक्टेड साइड है, जिस चीज़ साइड में उसको प्रॉब्लम है उस साइड सोने से उसको एग्रावेशन होगी। साथ में विथ हेड लो, हेड को नीचे सोने से प्रॉब्लम होगी। एमुलेशन है फ्रॉम हीट इन जनरल, अगर हीट है तो उसको पूरी जनरली बहुत अच्छा लगता है, लेकिन रिवर्स है सिकल कोर। सिकल कोर में क्या है, हीट से प्रॉब्लम है, एक्सेप्ट हेडेक, लेकिन headache which is temporary ameliorated by cold bathing, ठीक है। लेकिन जो आर्सेनिक का जो हेड है वो क्या होगा, कोल्ड बाथिंग से उसको एमुलेशन। ये इसका की नोट है कि पूरी बॉडी को हीट चाहिए, लेकिन हेड को क्या चाहिए, कोल्ड बाथिंग चाहिए। स्पाइजेलिया भी रेमेडी है, burning pain ameliorated by heat, ठीक है, ये हमें पता ही है। तो कॉम्प्लीमेंट्री है एलियम सटाइव, सीपिया की, कार्बोवेज की, फॉस्फोरस की और पायरोजिनम की, ये कॉम्प्लीमेंट्री है। अब कुछ पॉइंट है आर्सेनिक के लिए। Arsenic should be throw of in element form chewing tobacco, alcoholism, sea bathing, sausage poisoning, dissecting wound and anthrax poisoning और स्ट्रेनिंग ऑफ वीनस स्टैक्स, ठीक है, वीनम्स इंसेक्ट्स। अपन अपन इन एलिमेंट्स में दे सकते हैं। बच्चा जो है वो टोबैको चीविंग कर रहा है या अल्कोहलिज्म की कंडीशन है या सी बाथिंग है, सॉसेज की पॉइजनिंग हो गई है, वुंड है डिसेक्टिंग, कोई सड़ा हुआ वुंड या एंथ्रेक्स की पॉइजनिंग हो गई, या फिर स्टिंग ऑफ वीनम, कोई जहरीले जो जानवर है उसने तुम्हें काट लिया, सॉरी इंसेक्ट्स ने काट लिया है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में आप आर्सेनिक दे सकते हो। आर्सेनिक बहुत ही अच्छी रेमेडी है, मेंटल सिम्टम, जीआईटी सिम्टम, सारे सारे सिम्टम पे वर्क करती है और बहुत ही अच्छी रेमेडी और इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट है होम्योपैथी में। तो आई होप आपके लिए लेक्चर हेल्पफुल रहा होगा। Thank you for watching.